आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने question की photo खीचो उसे crop करो और तुरंत वीडियो solution पाओ डाउनलोड नाओ बच्चों, question is why is camphor preferred in the determination of delta TF? बच्चों, अगर आपके पास question camphor का आता है तो आप delta TF को यूज करोगे, delta TF is equal to KF into molality तो अगर आपको ये colligative property की value जादा चाहिए high value of delta TF तो आप चाहोगे या तो इस KF की value जादा हो जाए या इस molality की value जादा हो जाए बट मालनो अगर आपको solvent का देखना है तो आप देखोगे, delta F should be proportional to the KF कि अगर KF की value जादा है तो delta TF की value भी क्या होगी बच्चों, जादा होगी अब आप बताओ, इस KF की value अगर हम water की बात करें, तो KF for water होता है बच्चों 1.86 और अगर हम बात करें KF for camphor, ये होता है बच्चों 37.7 आप बोल सकते हो this value KF for camphor is 20 times greater than KF for water तो अगर KF इसका जादा है तो ये value आपके already के आएगी बच्चों high आएगी इसलिए हम KF for को prefer करते हैं clear है Classics to 12 से लेके Need IIT जेही Means और Advanced के लेवल तक 10 मिलियन से जादा स्टुडेंट्स का भरोसा आज ही राउनलोड करे डाउटने टाप ये WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8444 चार्स उपर